कि दोस्तों यहाँ पर 48MP का ट्रेंट चल रहा है कि स्वामे के बाद रियल्मी ने भी 48MP का क्यामेरा याँ पर इंडैय में ला दिया और यहाँ पर उसके बाद याँ भी रियल्मी का टाइम आ चुका है रियल्मी भी यहाँ पर 64MP क्यामेरा पर काम कर रहे है। प्रेल्म की जो CEO है उन्हेंने मादो सेट ने एक विट में कवा है कि जो स्मार्टपून है वो यहां पर उट 64 मेघा पिक्सल वाला कैमरा है याप पर ला रहे है साथ में इन्हें टस्वीर किये तुछ तस्वीर में साब दीखाई देराएं कि थुरम है लिखा हुआ कि 68 मेघा पिक्सल साथ में AI quad core camera पर quad camera पर लिखा हुआ है जो कि चार camera के साथ realme smartphone ला सकता है हलाकि यह साथ नहीं हो पा रहा है कि realme X होगा या realme 4 होगा हो सकता है इन दोनों में सी कोई smartphone यहाप पर रेल में लेकर आए बट यहाप पर इस तसुर से कर तो चीज़े सामने आती है एक तो यहाप पर realme 4 camera के साथ पहली बार आ रहा है दूसरी बात यह कि 64 megapixel वाला camera जो कि यहाप पर पहली बार इंडिया के मार्केट में आ रहा है तो देखने वाली बात होगी बात करते तो यह जो 64 megapixel वाला camera है Samsung का ISO cell यह पर जो sensor है उसको यूज किर दिया है साथ में बात की जाए तो इस से के साथ जो पिक्सल मर्जिक टेक है वह यहापर 0.1 micron का पिक्सल है उसको मिला कर 1.6 micron तक इसको बढ़ाया दिया जाएगा जिसकी मदद से आपकी जो फोटो होगी वह यहापर लोलाट में भी बहतर आएगी जो कि कम रोशनी के रहने वाली थोड़ी से जादा रहने वाली जीव कि फिलाल याप पर प्राइज की बात की जाए तो लगबग जो रेल में स्मार्टपॉन को लेकर आती थी बजट सेगमें बस इस बार यह जो स्मार्टफोन रहेगा वो थोड़ा सा हाइप प्राइज में आ सकता है ऐसा जा ला सकती है तो फिलाल देखेंगे कि रेल में जो स्मार्टपॉन लेकर आने वाली अगले मौहने में केसा स्मार्टपॉन रहेगा और क्या प्राइज देंगी तो जानते आगले नेक्स्ट वीड़ी में तब तक की लिए बस इतना है अगर विड़ीयोग पसना आए तो